स्वागत है। आज आपके साथ मैं हूँ आपकी होस्ट पूजा भारती। दोस्तों, रंगमंच अभिव्यक्ति का बहुत ही प्रतिभाशाली माध्यम है। समाज को सीख देनी हो या फिर लोगों के मनोरंजन की बात हो, रंगमंच लोगों के दिमाग पर गहरी छाप छोड़ता है। आज मैं आपको ऐसे शख्सियत से रूबरू करवाने वाली हूँ जो हमें रंगमंच की हर एक बारीकियों के बारे में बताएंगी। आज हमारे साथ उपस्थित हैं रंगमंच की वरिष्ठ अभिनेत्री मोना झा, जो बहुत सारे नाटकों में बतौर अभिनेत्री काम की हैं। मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है Bihar Theater कार्यक्रम में।
आ, शुक्रिया पूजा, सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार।
जी, बहुत बहुत नमस्कार। तो दर्शकों, चलिए सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं। तो मैम, आपने थिएटर के बारे में कब सोचा काम करने का?
हाँ, थिएटर करना तो बहुत बचपन से शुरू किया, लगभग पैंतीस साल तो हो गए काम करते हुए। आ, शायद तब थिएटर का मतलब भी नहीं जानते थे और आ, हमारे पापा वो नाटक देखा करते थे पटना में और नाटक करने वाले लोगों से उनका बहुत जुड़ाव था। इप्टा से, इंडियन पीपल थिएटर एसोसिएशन, और भी जो कुछ प्रोफेसर थे बीएन कॉलेज के, वो लोग करते थे नाटक, तो हम लोगों को देखने के लिए ले जाया करते थे। तो बहुत छोटे थे हम लोग, चार बहनें दो भाई, सब मिलकर नाटक देखने जाया करते थे। बहुत कुछ समझ में तो नहीं आता था, लेकिन एक जादू सा लगता था कि क्या हो रहा है मंच पर, लाइट पड़ती है, बदल जाता है, संवाद बोलते हैं लोग, एक बहुत अच्छा लगता था, फैसिनेट होते थे। और दूसरी बात कि छुटपन से अपने ननिहाल से हमारा बहुत जुड़ाव रहा है। तो हमारे गांव में दशहरा के पहले तीन दिन चार दिनों तक नाटक हुआ करता था, सप्तमी, अष्टमी, नवमी, दशमी, ये चार दिन। और वहाँ पर हम लोगों ने, मैं मिथिलांचल से बिलोंग करती हूँ, तो वहाँ पर जैसे जसमा उडन, राजा सलहेस, अल्लाह रुदल, राजा हरिश्चंद्र, इस तरह के नाटक रात भर खेला करते थे। टीमें आती थीं और हम लोग बोरा बिछाकर, चादर बिछाकर घर से ले जाया करते थे और मंदिर के आगे जो खुला मैदान होता था उसमें बैठ के नाटक देखा करते थे। तो मज़ा बहुत आता था, लगता था क्या हो रहा है। उसके बाद जब पटना आना हुआ, पटना में जब पढ़ाई लिखाई शुरू हुई तो धीरे-धीरे नाटक देखने जाते थे और उसी दौरान आ, पापा हम लोगों को लेकर इप्टा गए थे। हमारी बहन जब मैट्रिकुलेशन कर गई तो उसके साथ पीछे-पीछे हम लोग भी चले गए और इस तरह से हमारी शुरुआत हो गई नाटक करने की।
अच्छा, रंगमंच जो पहले के जो रंगमंच थे और अभी के रंगमंच हैं, उसमें आपको क्या फ़र्क नज़र आता है?
हाँ, बहुत ज़्यादा फ़र्क है। पिछले पैंतीस वर्षों से कई नाटक किया हमने, कई निर्देशकों के साथ काम किया, बहुत सारे नाटकों को देखा, विदेशी नाटकों को, देश भर में जो नाटक हो रहा है उसको देखा और अपने बिहार रंगमंच और पटना रंगमंच को भी देख रहे हैं, तो अंतर तो बहुत आया है। एक तो हम लोगों ने जब काम करना शुरू किया था तो हमारे लिए करियर नहीं था नाटक। हम ये सोच कर नाटक कर रहे थे कि नाटक करना अच्छा लगता है, नाटक जो हम कर रहे हैं, जो कुछ बता रहे हैं, जो कुछ दिखा रहे हैं, वो एक अच्छा काम कर रहे हैं और समाज के लिए ज़रूरी काम कर रहे हैं। ऐसा परवरिश हमारी इस तरह से हुई थी कि इस तरह से सोच कर हम नाटक कर रहे थे। और हम नाचते भी रहे हैं, कथक डांसर भी रहे हैं, कथक सीखा है तो कथक भी सीख रहे थे। तो एक पैशन था कि हमको करना है कुछ अच्छा काम जो मन को अच्छा लग रहा है। और ये लेकिन अभी के समय में जो मुझे लगता है कि सारे के सारे बच्चे, आप भी थिएटर से जुड़ी हुई हैं, आप भी कर रही हैं, कई नाटकों में आपने काम भी किया है, तो आपने भी देखा होगा कि अभी जो लॉट आ रहा है उन्होंने अपने को करियर से जोड़ा है, अपने नाटकों को बिल्कुल करियर से, रोजी रोटी वो इसी से कर रहे हैं। हमारे समय में जितने लोग थे जो जिन्होंने पढ़ाई की, साथ साथ थिएटर किया और तय किया कि हमको कोई ना कोई नौकरी करनी है। कई सारे हमारे ऐसे साथी हैं जिन्होंने बैंक में क्लर्क के रूप में ज्वाइन किया और उन्होंने प्रमोशन सिर्फ इसलिए नहीं ली क्योंकि अगर प्रमोशन लेंगे तो बहुत ज़्यादा बर्डन हो जाएगा, तो वो शाम का समय जो चार पाँच बजे के बाद जो नाटक रिहर्सल का समय होगा वो नहीं रहेगा उनके पास। तो आ, हम लोग इसी तरह से काम करते रहे हैं, काम किया, हम भी जॉब करते रहे हैं। पिछले 22 सालों से हम जॉब में रहे हैं, इधर कुछ ट्रेनिंग का काम कर रहे हैं। तो सब लोग, कोई प्रोफेसर हैं, कोई कहीं क्लर्क हैं, कोई अफसर हैं, और शाम का समय जो है हमारा पाँच बजे से लेकर के नौ बजे तक का समय हम रिहर्सल में बिताते थे, ताकि हमारे पास कोई बर्डन ना हो कि हमको रोज़ी रोटी चलानी है तो एक प्रेशर होगा ना कि किसी भी तरह से हम नाटक करें, कहीं से फंड लाएं और जहाँ से फंड मिल रहा है वो जो चाहते हैं हम उस तरह का नाटक करें, उनके अनुसार हम काम करें। तो ये बर्डन हम लोगों ने तय किया कि हमको नहीं करना है। हम चंदा उगाते थे, टिकट से पैसा लेते थे, रोड पर निकलते थे, दो रुपया पचास पैसा, पाँच रुपया, दस रुपया और हज़ार रुपया, दस हज़ार रुपया भी इस तरह से लोगों से चंदा लेकर के हमने नाटक किया है। उस वक्त के सारे ग्रुप ने, चाहे वो सर्जना हो, चाहे इप्टा हो, प्रेरणा हो, सारे ग्रुप्स ऐसे ही नाटक करते थे। कोई सरकार पर निर्भर नहीं था, ना ही ग्रांट पर कि हमको ग्रांट लेना है तब नाटक करना है, क्योंकि हमारा पैशन था कि हमको अच्छा नाटक करना है, अच्छा काम करना है। हम जो कर रहे हैं उससे हमारे आसपास, हमारे अ, समाज के लोग जो हमारे आसपास रहते हैं वो हमको देखें, उनके पास कुछ अच्छा मैसेज जाए, मनोरंजन हो। नाटक का पहला उद्देश्य तो है कि मनोरंजन होना सब सबसे ज़रूरी।
हाँ, ये ज़रूरी है।
वो कोई पर्चा नहीं है, ना ही कोई नारा है। तो पहला है तो जो हम देख रहे हैं, जो हम कर रहे हैं वो खूबसूरत होना चाहिए, वो अर्थपूर्ण होना चाहिए। तो हमारी कोशिश यही रहती थी। लेकिन अभी के समय में लोगों ने करियर को जोड़ा है। अभी कई सारे बच्चे जो इंटर करने के बाद ही सोचते हैं कि नहीं हमको फुल टाइम नाटक करना है, और वो नाटक करते हैं। उद्देश्य उनका है कि हमको मुंबई जाना है। अभी जो मीडिया का इतना ज़्यादा विस्तार हुआ है, विस्तार भी बहुत ज़्यादा हुआ है, तो काम भी मिल रहा है लोगों को। तो उस विस्तार के चलते अब जो है नवयुवक सीधे-सीधे चाहते हैं कि हम साल छः महीना या बहुत हुआ तो दो साल काम करें और सीधे मुंबई जाए। नाटक बतौर वो इस्तेमाल करना चाहते हैं अपने करियर को मुंबई जाने के लिए। ऐसा नहीं है कि वो नाटक करके यहीं पर रहकर अपने समाज, अप जिस राज्य में रह रहे हैं, बहुत कम लोग हैं जिन्होंने ये चुना कि नहीं हम ट्रेनिंग लेकर भी लौटेंगे वापस और यहाँ नाटक करेंगे। बहुत गिने चुने कुछ लोग हैं जो संजय उपाध्याय जी हैं, रणधीर हैं, गुंजन जी हैं बेगूसराय में, ऐसे कुछ लोग हैं जिन्होंने तय किया कि नहीं भाई हमको मुंबई नहीं जाना है, हमको यहाँ पर काम करना है। तो ये एक बदला हुआ समय है अभी के लिए।
जैसा कि अ, रंगमंच में अ, लड़कियों को पहले के ज़माने में बहुत दिक्कतें होती थी, जब वो अपने फैमिली से बात करते थे मुझे रंगमंच में काम करना है, तो आपको किन-किन दिक्कतों का सामना करना पड़ा?
मुझे तो ऐसा बहुत कहा जाए तो बहुत दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ा, क्योंकि पारिवारिक रूप से बहुत ज़्यादा सपोर्ट था आ, मेरे पापा माँ का। लेकिन एक सामाजिक तौर पर लड़कियों का इस तरह से निकल जाना, मेरी बड़ी दीदी और हमसे दो छोटी बहनें, सारे हम लोग एक्टिव थे, मेरे भाई भी एक्टिव थे, तो हम लोग अक्सर रिहर्सल में जाते थे, देर रात लौटते थे, नौ बजे लौटते थे। या मेरी दीदी स्टूडेंट लीडर थी तो वो सड़कों पे हमेशा रहा करती थी, जुलूस में, इस सब में। तो आसपास के लोगों को बड़ा धक्का लगता था, या परिवार के और भी बहुत सारे लोगों को कि।
भाई झाजी ने तो अपनी बच्चियों को बहुत ज़्यादा आज़ादी दे दी है, इनकी शादियाँ कैसी हों, कैसे होंगी और ये सही नहीं है, उनको सही नहीं लगता था। और कई बार वो माँ को कटाक्ष भी करते थे कि भाई आपकी लड़की नौ बजे आती हैं और उस वक्त फ़ोन नहीं था, मोबाइल का समय भी नहीं था और इक्के दुक्के घरों में फ़ोन हुआ करता था, लैंडलाइन में, मोहल्ले में दो घर तीन घर में फ़ोन होता था।
हम्म। हाँ, हाँ।
तो हम लोग भी फ़ोन नहीं कर पाते थे। कई बार हो रहा है कि ब्लॉकिंग हो रही है और देर हो गई, अब बीच में तो आप कह नहीं सकते हैं कि हमको जाना है थोड़ा, और रिक्शा से हम लोग लौटते थे।
नहीं, नहीं।
तो मेरी माँ तम टहलती रहती थी रोड पर कि देर हो गई है, साढ़े आठ बज गया है, नौ बजने जा रहा है और बेटियाँ घर नहीं आई हैं। तो एक प्रेशर रहता था माँ के ऊपर हमेशा कि भाई आप अपनी बेटियों को बहुत ज़्यादा आज़ादी दे रही हैं, डांस सिखा रही हैं। हम लोग कथक सीखते थे, लड़के आ रहे हैं घर में, गप्पे मारी जा रही हैं, चाय चल रही है। तो बहुत सारे मोहल्ले के लोगों को या पारिवारिक भी बहुत सारे जो रिलेटिव्स थे उनको भी बहुत अच्छा नहीं लगता था। लेकिन मेरे माँ बाप का था कि नहीं, मेरे बच्चे इन चीज़ों को पसंद कर रहे हैं और हम लोग को भी अच्छा लगता है, हम लोग खुद नाटक देखने जाते हैं, डांस सीख रही हैं। हम लोग रोज़ दिन रियाज़ करते थे घर में, एक घंटा डेढ़ घंटा तबला वादक आते थे हमारे <laughs> साथ रियाज़ करवाने के लिए। तो ये एक रहता था, दूसरे लोगों का प्रेशर हमेशा रहता था और एक ज़िम्मेदारी भी होती थी कि भाई हमारे घर से इतना सपोर्ट है तो हमको बहुत ज़िम्मेदार होके काम करना है, जो भी काम करें, अब पढ़ाई में भी हमको अच्छा करना है और नाटक भी अच्छा करना है। ये प्रेशर रहता था कि ऐसा ना हो कि भाई लोग कहें कि बस नाचते नाच नौटंकी ही कर रही हैं, पढ़ाई लिखाई तो गोल है, ज़ीरो है।
हाँ।
तो वो प्रेशर हमेशा रहता था। और हम लोगों चारों बहनों ने, दो भाइयों ने, सबने साबित किया कि हम जो कर रहे हैं अपनी मर्ज़ी से अच्छा कर रहे हैं। हम हमने पढ़ाई भी अच्छी तरह से की, नौकरी भी किया। आज हम लोग चारों बहनें काम कर रहे हैं अलग-अलग फील्ड में। तो ये रहा हमारा सफ़र।
जैसा कि हमारे दर्शक जानना चाहते हैं कि रंगमंच करते हुए पैसों की तो दिक्कतें बहुत आती हैं, तो अगर हमारा शौक़ है कि रंगमंच ही करना है तो उसके साथ हम अपना जीवन यापन कैसे कर सकते हैं रंगमंच करते हुए?
जी जी। हाँ, ये बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल किया आपने पूजा। तो देखिए, अगर व्यक्तिगत तौर पर मेरी बात कहेंगी तो हमने रंगमंच को ज़रिया नहीं बनाया अपनी रोज़ी रोटी का। हमने काम अलग किया और रंगमंच अलग किया। अपने पैशन के तहत, ज़रूरत के तहत हमने कहा कि हमको करना है, उसमें कोई समझौता हमने किया नहीं किया। और हमारे साथ जो काम करने वाले हमारे एज ग्रुप के जो साथी या हमारे सीनियर जो हैं वो भी इसी तरह से काम करते रहे हैं, अभी भी उसी तरह से हम लोग कर रहे हैं। हम लोगों ने आज तक सरकार से एक भी पैसा नहीं लिया ग्रांट के तौर पर। आज भी हम उसी तरह से चंदा इकट्ठा करते हैं, आज भी हम सड़कों पे जाते हैं, आज भी हम लोगों से बैनर मांगते हैं। तो लेकिन अभी जो नए लोग साथी काम कर रहे हैं, जो अपना करियर बना रहे हैं और इसी से रोज़ी रोटी चलाना चाह रहे हैं, तो उनके लिए तो बहुत मुश्किल है। क्योंकि हिंदी क्षेत्र में, ख़ास तौर से हिंदी बेल्ट में जो हमारा रंगमंच है, वो ऐसा रंगमंच नहीं है जो आपको जीवन यापन करने का साधन आपको दे दे, वो ऐसा नहीं है। तो मेरा तो यही कहना होगा कि भाई अगर किसी को थिएटर करना है और अपने समाज, अपनी जगह पे रह के करना है, तो थोड़ा बहुत ही रोज़ी रोटी का इंतज़ाम कर लो। बाबा कारंत बहुत बड़े निर्देशक थे और अभिनेता भी थे, म्यूजिशियन भी थे, तो वो कहा करते थे हम लोगों से कि जब नटमंडप की स्थापना हम लोग कर रहे थे तो वो आए थे, तो वो कहा करते थे कि थिएटर तुमको मक्खन रोटी ना दे लेकिन नमक रोटी दे देगा। तो वो नमक रोटी खाने का जज्बा, पेशेंस और काम करने का जज्बा हो तो आप थिएटर में रह सकते हैं, सस्टेन कर सकते हैं। मैं और हमको तो लगातार यही लगता है कि कुछ ना कुछ रोजी रोटी ज़रूर करना चाहिए। और पढ़ाई, पढ़ना, आप जो भी पढ़ाई कर रहे हैं, कोर्स की पढ़ाई तो कर ही रहे हैं, उसके अलावा दुनिया को देखने कैसे देखेंगे आप? आप साहित्य पढ़ेंगे, कविता पढ़ेंगे, एक नाटक करना सिर्फ नाटक करना नहीं होता है, उसके आगे पीछे आप बहुत चीज़ों से जुड़ते हैं। तो उस जुड़ने के लिए आपको अपना विस्तार करना होगा, जो पढ़ाई करनी चाहिए, लाइब्रेरी जाना चाहिए। हमारे समय में छोटी-छोटी लाइब्रेरी हुआ करती थी, हम गर्दनी बाग में रहते थे तो हम लोगों ने गर्दनी बाग में भी लाइब्रेरी खोला था, मोहल्ला लाइब्रेरी। वहाँ लोग किताब डोनेट करते थे, वहाँ हम लोग इकट्ठा होते थे, घर ले जाते थे या बैठ के पढ़ते थे या स्टडी सर्किल बातचीत करते थे, तरह-तरह की बातचीत, किसी कविता पे या कोई नाटक करना है तो पहले नाटक का पाठ हुआ, उस पर डिस्कशन हुआ, उस पर किसी को कुछ क्वेश्चन पूछना है तो क्वेश्चन उन्होंने पूछा। नहीं भी नाटक कर रहे हैं, मान लीजिए अभी नाटक नहीं करना है, तो हमेशा कोई ना कोई पाठ, कोई कविता, कहानी या क्या चल रहा है अभी के समय में, क्या चल रहा है, नई चीज़ें क्या आ रही हैं, उस पर डिस्क-, डिस्कशन हमेशा करते रहते थे। तो इससे आपको जानकारी भी मिलती है। तो वो चीज़ हमको अभी लैक लगता है, लगता है जैसे कि एक ब्लैक होल है, उसमें सब लोग जा रहे हैं, जा रहे हैं, जा रहे हैं, गिरते जा रहे हैं। ये जो है कि आप अपनी जड़ को पहचानें, अपनी जगह को, अपने समाज को, अपने साहित्य को, अपनी कविता को पहचानें, पढ़ें, देखें, उसका, उसकी कमी हमको लगती है अभी के समय में।
और ये आपने बहुत सारे नाटकों में बतौर अभिनेत्री काम किया है, कुछ नाटकों का डायरेक्शन भी किया है।
जी।
तो आ, मैं पूछना चाहती हूँ कि कौन ऐसे रोल हैं जो आपके दिल के करीब हो या फिर करना चाह रही हो कि हाँ मुझे इस टाइप का अगर कैरेक्टर मिलता तो मैं करती।
हम्म। नाटक तो बहुत किया है। अभी जस्ट मई में हमने नाटक किया अर्थदोष, ये अल्बेर कामू का नाटक है और इसका हम लोगों ने तीसरी बार मंचन किया पटना में। तो इसमें हम एक माँ की भूमिका में हैं, एक पचहत्तर अस्सी साल की लगभग की बूढ़ी औरत की भूमिका में है, जो अपने जीवन से बहुत निराश हैं और उसकी साथ में उसकी बेटी रहती है। तो उसका जो कॉन्ट्राडिक्शन है बेटी के साथ और वो जो करना चाहती है, वो जो सोचती है, वो नहीं कर पाती है, उसका जो कॉम्प्लेक्स है, उस कैरेक्टर का कॉम्प्लेक्स, वो करने में बहुत मेहनत लगी। कई बार तो लगता था कि नहीं हो पाएगा। हमारे डायरेक्टर परवेज़ अख्तर कहते थे कि कैसे करना है, वो बहुत तरह से समझाते थे। बहुत बार बहुत मुश्किल लगा कि नहीं हो सकता है, लेकिन कोशिश रही कि नहीं करना है, बढ़िया करना है <laughs> और हमने किया। बार बार वो नाटक करने की इच्छा है कि और हम लोग करेंगे भी आगे। फिर हम एक नाटक करते हैं, सोलो करते हैं, साग मीट, भीष्म साहनी की कहानी है साग मीट। इसके अंतर्गत नरमेध नाम से हम लोगों ने एक तीन कहानियों का मंचन किया था। उसमें एक साग मीट, अमृतसर आ गया है और त्रास। तो त्रास करते थे जावेद अख्तर खान और अमृतसर आ गया है विनोद कुमार और साग मीट हम। तो साग मीट में एक ऐसी औरत की कहानी है जो अपने पड़ोसी से बात करती है। एक थोड़ी हाई क्लास की औरत है जो अभी नई नई अमीर बनी है और उसके घर जो नौकर रहता है उसकी पत्नी के साथ बलात्कार होता है और उसके देवर ही करते हैं और उसको बहुत वो कैजुअली अपनी सखी को बता रही है, बालकोनी में बात करते हुए, बाल झाड़ते हुए, नेल पॉलिश लगाते हुए, और उस नौकर के बारे में जो उनके यहाँ काम करता था जग्गा, तो बता रही है। तो उस कैरेक्टर को प्ले करने में बहुत मज़ा आता है। अभी भी उसका शो हम करते रहते हैं, काफ़ी शो किया है, लगभग साठ शो हम कर चुके हैं। तो उसको करने में बहुत मज़ा आता है। हर बार जब करते हैं तो हर बार एक नई बात निकलती है, कुछ नया डायमेंशन निकलता है, क्योंकि जब आप लाइव करते हैं तो हर शो आपका नया होता है, पिछले शो से अलग होता है, कोई ना कोई बात अलग होती है उसमें। तो वो भी चैलेंजिंग रहा मेरे लिए उसको, क्योंकि सोलो आप करते हैं तो आपके पास कोई सपोर्ट सिस्टम तो रहता है, बैक में रहता है, म्यूज़िक देने वाले बैक में हैं आपके, लाइट देने वाले हैं, लेकिन मंच पर आप अकेले होते हैं। क्यों भी आपको खुद ही देना है, खुद ही याद करना है। आपका कंसंट्रेशन ज़रा भी लैक किया आप गड़बड़ हो जाएँगे। <laughs> तो वो सारा कुछ करना एक एक्टर के लिए कि हम आ, सिर्फ वो कैरेक्टर नहीं है, हम मोना झा भी हैं, हमको ध्यान रखना है कि मेरे ऊपर लाइट सही पड़ रही है कि नहीं, मेरे जो प्रॉप्स हैं वो सही जगह पे रखे हुए हैं कि नहीं, कोई कुछ छूटा तो नहीं, या आ, कुछ एक्ट करते समय कुछ मान लीजिए पानी का ग्लास उठाया वो गिर गया तो उस वक्त आप कैसे इम्प्रोवाइज़ करेंगे, उस पर आप क्या काम करेंगे। तो ये बहुत कुछ सीखने को मिलता है जब आप सोलो करते हैं। तो हमने दो सोलो किया है, एक यही साग मीट और दूसरा अकेली औरत। ये दारियो फो और फ्रेंका रेमे का लिखा हुआ नाटक है, तो वुमेन एलोन के नाम से, उसको हिंदी में हम लोगों ने अकेली औरत के नाम से किया था। तो वो एक भी एक ऐसी औरत की कहानी है जिसका पति उसको बहुत ज़्यादा टॉर्चर करता है, घर में बंद रखता है और उसके ऊपर वो बातचीत करती है और क्या वो सह रही है उसको एक्ट करना था। तो ये भी मेरे लिए बहुत चैलेंजिंग था और है भी, अभी लगातार शो कर ही रहे हैं, शो चलता रहता है बीच-बीच में। तो इसको सोलो करना बहुत कठिन है, बहुत ज़्यादा। और बार-बार मुझे लगता है हर बार जब हम रिहर्सल शुरू करते हैं, रिहर्सल का पहला दिन होता है तो लगता है जैसे एकदम शुरू से मुझे काम करना है, एकदम शुरू से सब कुछ सीखना है, करना है। तो ये चैलेंजिंग रहता है हमेशा।
अ, हिंदी रंगमंच को तो लोग बढ़ावा दे ही रहे हैं, पर रीजनल लैंग्वेज जो होता है वो करने में थोड़ा झिझकते हैं लोग। आप भी मिथिलांचल से हैं, मैथिली नाटक भी आपने किया होगा, तो रीजनल लैंग्वेज को लेकर नाटक करने का आपका क्या ख्याल है?
जी जी जी। हम्म।
क्या उसको बढ़ावा देना चाहिए?
बिल्कुल देना चाहिए। और बहुत साल, बीस साल पहले यहाँ पर पटना में अंग्रेज़ी थिएटर होता था, शंकर आशीष दत्त, मुनीबा शमी, ये लोग अंग्रेज़ी थिएटर करते थे। जक्कनपुर में बंगालियों का थिएटर ग्रुप हुआ करता था, जो नौजवान बंगाली साथी क्या करते थे। तो अलग अलग थिएटर पटना में भी होता रहा है, भोजपुरी नाटक भी होता रहा है। लेकिन अचानक जो है कि मेन स्ट्रीम थिएटर जो दिल्ली में हो रहा था, जो उसका प्रभाव पड़ा, तो मेन स्ट्रीम थिएटर सब लोगों ने करना चाहा। तो अलग अलग जगहों से अलग अलग गांव से, शहर से लोग आते हैं और यहाँ पर हिंदी थिएटर करते हैं, हिंदी रंगमंच करते हैं, हिंदी भाषा में नाटक करते हैं।
जी जी जी।
तो दिक्कतें भी बहुत आती हैं। हम खुद मिथिलांचल से हैं और जब हम हिंदी नाटक करना हमने शुरू किया तो कई सारे शब्द, कई सारा एक्सप्रेशन जो है हमारा मैथिली बोली की तरह निकलता था। तो ये ज़रूर है कि अगर आप मैथिली नाटक करते हैं या एक एक्टर को सब कुछ जानना चाहिए कि मैथिली में इस शब्द को कैसे बोला जाता है, लेकिन हिंदी में उस शब्द को जब हम बोलेंगे तो कैसे बोलेंगे। आप जब जानेंगे तब आप उसका प्रयोग बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं। और मेरे ख्याल से तो होना ही चाहिए और मेरी बड़ी इच्छा है कि हम मैथिली नाटक करें, मगही नाटक करें। पिछले दिनों कोविड के जस्ट पहले गगन जी, जो मैथिली रंगमंच के बहुत अच्छे अभिनेता डायरेक्टर थे, कोविड के समय गुजर गए, तो उनसे मेरी लगातार बातचीत होती थी। तो वो कहते थे कि आपको मैं डायरेक्ट करूँगा और काम करना है आपको मेरे साथ। तो मेरा बड़ा उत्साह था कि हाँ एकदम करेंगे। हमने एक दो कहानियों का पाठ किया है मैथिली में, उषा किरण खान की कहानी टुग्गैर, उसको मैथिली में हमने पाठ किया है, जो सोशल मीडिया पे है भी, कई लोगों ने सुना भी है। तो होना ही चाहिए, जब आप तरह तरह का रंगमंच करेंगे तब तो रंगमंच का विस्तार होगा। मगही में करेंगे, भोजपुरी में करेंगे, मैथिली में करेंगे। आजकल तो मैथिली वाले भी हिंदी में करने लगे हैं।
जी जी।
तो विस्तार तो होना ही चाहिए और करना ही चाहिए। क्षेत्रीय रंगमंच का बहुत ज़्यादा महत्व है और वही आपको मेन स्ट्रीम की तरफ भी ले जाता है। तो ये तो बहुत ज़रूरी है मेरे ख्याल से। क्या मेरी इच्छा है कि हम करें, मगही में नाटक करें। मगही थोड़ी बहुत आती है, भोजपुरी भी थोड़ी बहुत आती है, ज़्यादा नहीं। मैथिली में हमने सीरियल किया है <laughs> तो नाटक भी करने की इच्छा है, नाटक भी करना है। उमाकांत जी हैं मैथिली रंगमंच के, तो उनके साथ काम करने की योजना बन रही है कि हम लोग करेंगे मैथिली नाटक।
हमारे दर्शक ये जानना चाह रहे हैं कि थिएटर करते हैं, जल्दबाजी में वो लोग फ़िल्मों की ओर रुख करने लगते हैं। तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहती हैं हमारे दर्शकों से? क्या जल्दबाजी ये सही है?
हमको तो लगता है किसी भी कला में संयम चाहिए, डेडिकेशन चाहिए, मेहनत चाहिए, पूरी लगन चाहिए, निष्ठा चाहिए और जल्दी कुछ मिलता नहीं है। आप चाहेंगे कि आप जल्दी से, आप अगर किसी भी क्लासिकल सिंगर या वादक को देखें तो सालों साल वो सीखते हैं और तब उनको परमिशन होता है कि आप मंच पर जाएं। सात साल डांस सीखने के बाद, कथक सीखने के बाद हमारे गुरुजी गंगाधर पांडे जी, उसके पहले शिखा दास, वो लोग ऐसे परमिशन नहीं देती थी कि आपने दो साल सीखा और मंच पे चले जाएं। सात साल सीखने के बाद पहली बार मंच पे हम नाचे थे। तो लेकिन हमारे थिएटर में क्या है कि एक महीना हम लोग रिहर्सल करते हैं और चाहते हैं कि हम शो कर लें और उसके बाद मुंबई निकल जाएं। तो ये तो मुश्किल है। ये तो आपको जूझना पड़ेगा, लगना पड़ेगा, साधना पड़ेगा। जिस तरह से कहते हैं ना किसी चीज़ को साधना, तपस्या करना, जूझना, तो वो करके ही हम आ, किसी मंजिल तक पहुंच सकते हैं। शॉर्टकट कोई रास्ता नहीं होता है कि लिया मैगी तो कोई चीज़ है <laughs> मैगी टू मिनट मैगी बन सकता है, लेकिन थिएटर दो मिनट में नहीं हो सकता है, या कोई आ, संगीत आप दो मिनट में नहीं सीख सकते हैं, वादन आप क्लासिकल नहीं सीख सकते हैं।
जो दो मिनट में तैयार।
किसी भी चीज़ को साधने के लिए समय लगेगा, समय को समझने की ज़रूरत है।
चलिए, आज आपसे बातचीत करके बहुत अच्छा लगा मैम, बहुत ही महत्वपूर्ण बातचीत हुई और दर्शकों को भी रंगमंच की हर एक बारीकियों के बारे में आपने बताया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद मैम। तो दर्शकों, वक्त हो चुका है विदा लेने का। आप हमारे साथ हमेशा ऐसे ही प्यार बनाए रखिएगा। दूरदर्शन पर ये कार्यक्रम हम हमेशा लाते रहेंगे। अब जाने की अनुमति दीजिए। नमस्कार।